ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। क्या आपको पता है कि शिवलिंग पर सिर्फ 3 उंगलियों को फेर देने से आप जो भी मांगते हैं भोलेनाथ से वो आपको ज़रूर मिलेगा? कैसे करना है पूरी बात बताऊंगा, लेकिन सबसे पहला काम आपको करना है वीडियो को लाइक करना है। आवाज़ पहली बार आप सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो, जब कभी भी आप भोलेनाथ के मंदिर में जाते हो पूजन अर्चना करने, तो क्या करिएगा, जब जैसे भी आज तक आप पूजन अर्चना भोलेनाथ की करते चले आए हैं वैसे ही पूजन अर्चना इन पर जल चढ़ाइएगा, बेलपत्र चढ़ाइएगा, शमीपत्र चढ़ाइएगा, जो भी आपको चढ़ाना हो या फिर नहीं भी चढ़ाना हो तो उसकी कोई बात नहीं है। लेकिन जब आपकी पूजन खत्म हो जाए, समाप्त हो जाए, तो आपकी जो 3 उंगलियां होती हैं, जैसे एक मिनट मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ ताकि मेरे पास ऐसे फ़ोटो नहीं है, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ, जैसे कि इस तरीके से कुछ होता है आपका हाथ, है ना। तो ये जो 3 उंगलियां आगे की होती हैं ये वाली, इन्हीं 3 उंगलियों का इस्तेमाल आपको करना है और शिवलिंग पर इस तरीके से हाथ फेर दें, जैसे त्रिपुंड बनाया जाता है ना, उसी तरीके से इस उंगलियों को त्रिपुंड के तरीके से एक बार हाथ फेर देना है शिवलिंग पर, ठीक है। इतना करने के बाद फिर क्या करिएगा, अपने हृदय से, अपने दिल पर आप उसी 3 उंगलियों को रखिएगा और आपका जो कंठ है, जैसे कि ये आपका कंठ है, आप अपने कंठ पर भी इसी 3 उंगलियों को एक बार फेर दीजिएगा और उसके बाद अपना हाथ फैलाइएगा, अपना झोली फैलाइएगा भोलेनाथ के आगे और जो भी आपको कहना हो, जो भी आपको मांगना हो वो मांग लीजिएगा, ज़रूर पूरा होगा। गुरुजी की कथा से ही सुन के आपको समझाने की कोशिश की है मैंने, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। लेकिन 3 उंगलियों का इस्तेमाल करना है। ये आपके जो हाथ होते हैं ना, ये वाला, और ये जो 3 उंगलियां हैं, इसी 3 उंगलियों का इस्तेमाल आपको शिवलिंग पर करना है। कहाँ पर करना है शिवलिंग पे? जहाँ पर भी आपकी इच्छा हो, पूरे शिवलिंग पर कहीं भी उस 3 उंगलियों को आप फेर दें एक बार और उसके बाद अपने हृदय को एक बार टच करें और उसके बाद उसी 3 उंगलियों को अपने कंठ पर एक बार फेर करके, झोली फैला करके जो भी आपको मांगना हो आप मांग सकते हैं, इसकी कोई बात नहीं है, ठीक है। कोशिश की है मैंने आपको बताने की। और हाँ, ये मैं आपको ये ज़रूर आप पूछेंगे कौन से टाइम करें, कौन से दिन करें, तो जब भी आप शिवलिंग पे जाते हो, जब भी आप भोलेनाथ के मंदिर जाते हो, इस उपाय को कर सकते हैं, चाहे सोमवार का दिन हो चाहे शनिवार का दिन हो, इसकी कोई बात नहीं है। कुछ पूछना हो तो आप मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिएगा और हाँ, ये नया चैनल आप सभी के लिए बनाया गया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।